प्राचीन भारतीय पौराणिक कथाओं में शनि और भगवान हनुमान का संबंध विशेष महत्व रखता है। shanidev को कर्म के न्यायाधीश के रूप में जाना जाता है, जो व्यक्ति के कर्मों के आधार पर फल देते हैं। शनि की साढ़े साती और ढैय्या के समय को लोग अक्सर कठिन मानते हैं, क्योंकि यह समय जीवन में चुनौतियों और संघर्षों का प्रतीक होता है। लेकिन भगवान हनुमान की भक्ति से शनि के कष्ट कम हो सकते हैं। कहानी के अनुसार जब शनि भगवान को रावण ने कैद कर लिया था, तब हनुमान जी ने उन्हें मुक्त किया। इस घटना के बाद shanidev ने हनुमान जी से वचन दिया कि जो भी उनकी भक्ति करेगा उस पर शनि की कठोर दृष्टि नहीं पड़ेगी। यही कारण है कि शनि की पीड़ा से बचने के लिए लोग हनुमान जी की पूजा करते हैं। हनुमान जी की पूजा विशेष रूप से मंगलवार और शनिवार के दिन की जाती है। इन दिनों Hanuman Chalisa का पाठ करना, सरसों के तेल का दीपक जलाना और बजरंग बली के मंत्रों का जाप करना शनि की समस्याओं से राहत दिला सकता है। ये माना जाता है कि हनुमान जी की कृपा से व्यक्ति के जीवन में आने वाले शनि के कष्ट कम हो जाते हैं और जीवन में शांति और समृद्धि आती है। इस प्रकार शनि और भगवान हनुमान का यह पौराणिक संबंध shanidev के प्रभाव को शांत करने और जीवन में संतुलन बनाए रखने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।